क्लोजर्स एक सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला JavaScript इंटरव्यू क्वेश्चन होता है। इस वीडियो में हम लोग बहुत ही नज़दीकी से समझेंगे कि क्लोजर क्या होता है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started.
So guys आज बात करने वाले हैं हम लोग क्लोजर्स की और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है JavaScript में और उतना ही आसान है जितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले अगर मैं आप लोगों को डेफिनेशन बताऊं क्लोजर की तो नेट से मैं सर्च करके आप लोग को बताऊंगा। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूँ क्लोजर्स जेएस तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो closure is the combination of function bundled together with references to its surrounding state, जिसको लेक्सिकल एनवायरनमेंट भी कहते हैं। अब क्या मतलब है इस चीज़ का, इसको समझने के लिए थोड़ा सा कोड लिखते हैं। तो मैं यहाँ पर सिंपली एक फंक्शन बनाऊंगा और उसका नाम लिखूंगा हेलो वन और इसके अंदर मैं कंसोल डॉट लॉग कर दूंगा। क्या मैं डबल कोट्स के अंदर हेलो वन लिख दूंगा, ठीक है। अब मैंने ये किया, ठीक है। अब मान लो मैं यहाँ पर एक वेरिएबल बनाता हूँ, मैं लिखता हूँ message is equal to good morning, ठीक है। और मैं यहाँ पर कहता हूँ हेलो वन प्लस मैसेज, ठीक है। और स्मॉल एम लिखना पड़ेगा मुझे। और मैं एक काम और करूँगा कि इस लाइन को रेप्लिकेट करके यहाँ पर बाहर लिख दूँगा गुड ग्लोबल, ठीक है। अब ये क्या है, सेंस नहीं बनाता है कोई चीज़, बट सब समझो यार मेरी भावनाओं को, हर चीज़ का सेंस बनाना भी ज़रूरी नहीं है, ठीक है। मतलब कुछ चीज़ें कॉन्सेप्ट के लिए भी मैं डेमो वेरिएबल्स बना ही सकता हूँ ना, ठीक है। तो यहाँ पर गुड ग्लोबल मैंने लिखा हुआ है। अगर यहाँ पर ये मैसेज नहीं होता और मैं हेलो वन को कॉल करता, तब यहाँ पर आपको कंसोल में क्या देखने को मिलता मुझे बताओ आप लोग। बहुत ही सिंपल है, हेलो वन गुड ग्लोबल देखने को मिलता, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ से गुड ग्लोबल रहने दूँ और यहाँ पर इसको अनकमेंट कर दूं, तब आपको क्या देखने को मिलेगा आप मुझे खुद बताओ। क्या आपको गुड मॉर्निंग देखने को मिलेगा? एब्सोल्युटली आपको गुड मॉर्निंग देखने को मिलेगा, ठीक है। जो इसको मैं रिलोड करूं, हेलो वन गुड मॉर्निंग ये देखने को आपको मिलेगा। और ये बहुत ही सिंपल सी बात है, ये सिंपली स्कोप का कॉन्सेप्ट है जो कि हमने पहले वीडियोस में देखा ही था, ठीक है। अब आप लोग कहोगे कि अगर हम कुछ ऐसा करें, यानी कि मैं अगर यहाँ पर एक और ब्लॉक बनाऊँ और इसके अंदर मैं कुछ इस तरह से लिखूँ हेलो वन मैसेज, तब क्या इसका आउटपुट होगा? नहीं होगा चेंज यार, क्यों चेंज होगा, होना भी नहीं चाहिए। लेकिन अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ मैसेज is equal to और मैं यहाँ पर लिख दूँ मान लो गुड आफ्टरनून, और उसी के साथ साथ यहाँ पर मैं एक कंसोल डॉट लॉग लगा दूँ, एक और कंसोल डॉट लॉग लगा दूँ, और यहाँ पर सिर्फ मैं मैसेज लिखूँ। अगर मैं यहाँ पर लेट लगा दूँ ना, तो लेट का होता है ब्लॉक स्कोप, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर लेट लगा दूँ तो लेट का होता है ब्लॉक स्कोप। और अब आप लोग यहाँ पर देखना कि मैं इसको सेव करके अगर रन करूँगा तो गुड आफ्टरनून गुड मॉर्निंग मुझे देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जो ये वाला मैसेज है जिसमें गुड आफ्टरनून लिखा है वो सिर्फ इस ब्लॉक के अंदर वैलिड है। उसके बाद जो है आपको ये वाला रेफरेंस जो है आ, मिलेगा जब आप कंसोल डॉट लॉग करोगे तो, ठीक है। I hope ये चीज़ समझ में आई आप लोगों को। अब यहाँ पर मैं एक बड़ी विचित्र सी चीज़ करने वाला हूँ और मैं क्या करने वाला हूँ कि मैं इस फंक्शन के अंदर एक फंक्शन बनाने वाला हूँ। कहोगे क्या फंक्शन के अंदर फंक्शन? हाँ यार, फंक्शन के अंदर फंक्शन, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिखूंगा let c is equal to, और मैं यहाँ पर लिखूंगा फंक्शन हेलो टू, और कुछ इस तरह से मैं जो है कंसोल डॉट लॉग करूँगा, console dot log I am C, ठीक है। और मैं क्या करूँगा, रिटर्न कर दूंगा सी को, ठीक है। अब मैं लिखूंगा C is equal to hello world और मैं कॉल कर दूंगा सी को। आप कहोगे यार ये क्या चल रहा है। देखो होगा क्या कि जब मैं c is equal to function hello two इस तरह से कर रहा हूँ और मैं इसके बाद इसको मैं रिटर्न कर रहा हूँ सी को, तो होगा क्या कि मुझे ये वाला फंक्शन मिल गया, ठीक है। अब अगर मैं इसमें मैसेज को यूज़ करना शुरू कर दूँ, ठीक है, तब क्या होगा? आप सोच रहे होगे कि जब ये वाली लाइन चलेगी c is equal to hello one, हम तो जानते हैं इस बात को कि हेलो वन जब चलेगा इसके सारे वेरिएबल्स वगैरह जो है वो यूज़ होंगे और रिटर्न हो जाएगी value, and finally value return होने के बाद इसके जो वेरिएबल्स वगैरह हैं वो सारे डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, ठीक है। ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ये डिस्ट्रॉय हो जाएगा, सब जितने भी इसमें लोकल वेरिएबल्स बने हुए हैं सब डिस्ट्रॉय हो जाएगा और जो रिटर्न वैल्यू है वो हमें मिल जाती है इसमें। लेकिन यहाँ पर तो रिटर्न वैल्यू जो है वो एक फंक्शन है और उस फंक्शन के अंदर हम लोग एक वेरिएबल इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये चल क्या रहा है यार, ठीक है। क्या होगा यहाँ पर, मैसेज वेरिएबल तो इस फंक्शन के अंदर था, वो तो डिस्ट्रॉय हो गया होगा। नहीं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। मैसेज वेरिएबल ज़रूर डिस्ट्रॉय होता है, लेकिन जो आपको रिटर्न में मिलता है वो होता है क्लोजर, और क्लोजर का मतलब होता है एक फंक्शन अपने इन्वायरमेंट के साथ, फंक्शन प्लस उसका लेक्सिकल एनवायरनमेंट, यानी कि ये फंक्शन मिलेगा आपको और ये वेरिएबल भी आपको मिलेगा जो कि मैसेज है, और ये मैसेज कौन सा वाला आप लोग को मिलेगा, जो भी यहाँ पर इसके अंदर मैसेज आया होगा और वो मैसेज का रेफरेंस होगा, ठीक है। तो कौन सा मैसेज क्या वैल्यू यहाँ पर प्रिंट होगी, अगर मैं सी को कॉल करूँगा तो I am सी, और उसके बाद क्या प्रिंट होगा आप लोग मुझे बताओ। सबसे पहले तो ये प्रिंट होगा क्योंकि ये तो चलेगा ही चलेगा, इसका ब्लॉक स्कोप मैंने दे रखा है, ठीक है। मैंने स्कोपिंग को मिक्स कर दिया है इसके साथ। तो मैं काम करता हूँ, चीज़ों को थोड़ा सा सिंपल बनाने के लिए ये ब्रैकेट यार यहाँ से हटा लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देखो मैंने let message is equal to good morning लिखा, इसको भी मैं यहाँ से हटा लेता हूँ और मैं इनफैक्ट कमेंट आउट करूँगा इसको। और मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ कि गुड मॉर्निंग के साथ साथ जो है सी को रिटर्न कर रहा हूँ। तो क्या यहाँ पर गुड मॉर्निंग प्रिंट होगा? हाँ बिल्कुल प्रिंट होगा, यानी कि I am C good morning print हो रहा है। यानी कि जब आप रिटर्न कर रहे हो सी को यहाँ पर, तो क्या हो रहा है कि ये फंक्शन तो रिटर्न हो ही रहा है, इसी के साथ साथ इसका लेक्सिकल एनवायरनमेंट भी रिटर्न हो रहा है, ठीक है। और इसी को क्लोजर कहते हैं, ठीक है, एक function along with this lexical environment. तो आप लोग देखो यहाँ पर closure is a combination of function Bundle together with references to its surrounding environment, जिसे लेक्सिकल एनवायरनमेंट भी कहते हैं। इन्होंने यहाँ पर एक एग्जांपल दिया हुआ है। इनके एग्जांपल से अगर मैं आप लोग को समझाऊं, मैं एमडीएन के एग्जांपल से अगर सेम चीज़ आप लोग को समझाऊं तो देखो एक लोकल वेरिएबल बनाया गया, ठीक है। उसके बाद एक डिस्प्ले नेम नाम का फंक्शन बनाया गया जिसके अंदर ये लोकल वेरिएबल यूज़ हो रहा था, ठीक है। फिर उसके बाद डिस्प्ले नेम को रन कर दिया गया, ठीक है, और मैंने यहाँ पर इनिट को जो है रन कर दिया। अब अगर मैं यहाँ पर इसको रिटर्न कर दूँ, मैं यहाँ पर लिखूँगा रिटर्न कर दो भाई डिस्प्ले नेम को, और मैं यहाँ पर लिखूँगा let c is equal to init और सी को कॉल करूँगा, ठीक है। तो अगर मैं ये करूँगा तो क्या मुझे मोजिला प्रिंट होकर मिलेगा? The answer is absolutely yes, मुझे मोजिला प्रिंट होकर मिलेगा, क्योंकि जो डिस्प्ले नेम है वो एक क्लोजर है, उसमें डिस्प्ले नेम फंक्शन का लॉजिक तो है ही है, लेकिन उसी के साथ साथ उसका लेक्सिकल एनवायरनमेंट भी है, ठीक है। अब यहाँ पर एक कॉर्नर केस की आपसे बात करना चाहूँगा। अगर मैं यहाँ पर नेम को इक्वल्स टू करके हैरी कर दूँ, बस कर दिया मैंने, मेरी मर्जी, ठीक है, तब क्या प्रिंट होगा? आप लोग कहोगे यार नेम को हैरी तो बाद में किया है, फंक्शन तो यहाँ पर बन चुका है और इसको रिटर्न कर रहे हैं हम, तो मोजिला ही प्रिंट होना चाहिए, हैरी प्रिंट नहीं होना चाहिए। बट you are wrong है, और मैं उसका रीज़न आपको बताऊंगा, आपको हैरी प्रिंट होकर मिलेगा। उसका रीज़न ये है कि जब ये क्लोजर रिटर्न होता है तो फंक्शन रिटर्न होता है, उसी के साथ साथ उसका लेक्सिकल एनवायरनमेंट के रेफरेंसेज रिटर्न होते हैं, वो वैल्यू रिटर्न नहीं होती है हार्ड कोड होके। ऐसा नहीं है कि मोजिला वैल्यू हार्ड कोड होकर रिटर्न हो रही है फंक्शन के साथ, नहीं, ये रेफरेंसेस वेरिएबल का जो है वो रिटर्न हो रहा है। तो अगर मैं इसको बाद में भी चेंज कर दूं तो क्या मुझे प्रिंट होकर मिलेगा? मुझे मोजिला प्रिंट होकर मिलेगा? नहीं, मुझे मोजिला प्रिंट होकर नहीं मिलेगा, मुझे नेम प्रिंट होकर मिलेगा, जो भी वैल्यू नेम की हो। अब अगर आपने नेम को चेंज कर दिया है, जैसे कि मैंने यहाँ पर कर दिया है हैरी, तो आपको हैरी जो है वो प्रिंट होकर मिलेगा। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई, ठीक है। तो जब मैं c is equal to init कर रहा हूँ तो जब ये फंक्शन चल रहा है तो इनिट के अंदर के सारे लोकल वेरिएबल्स चले जाएंगे, लेकिन क्योंकि हम रिटर्न कर रहे हैं एक फंक्शन को, तो फंक्शन प्लस उसका लेक्सिकल एनवायरनमेंट जो है वो रिटर्न कर दिया जाएगा, ठीक है। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई। अब क्या होता है कि JavaScript के अंदर जब भी आप एक वेरिएबल को ढूंढते हैं, ठीक है, जैसे कि मान लो मैं एक फंक्शन के अंदर फंक्शन बनाऊँ, उसके अंदर एक और फंक्शन बनाऊँ, उसके अंदर एक और फंक्शन बनाऊँ, मैं यहाँ पर एक प्रैक्टिस के नाम से फंक्शन बनाता हूँ, ठीक है। मैं लिखता हूँ कॉन्स्ट, या फिर मैं एक्स वाई जी करके बनाता हूँ, एक्स इज इक्वल टू एक फंक्शन जो कि एक एरो फंक्शन है, ठीक है, और इसके अंदर मैं लिखूंगा const y is equal to एक फंक्शन जो कि एक एरो फंक्शन है, और फिर लिख दूं यहाँ पर मैं const z is equal to एक फंक्शन जो कि एक एरो फंक्शन है। तीन फंक्शन मैंने बना लिए, ठीक है। मान लो मैं लिखता हूँ let a is equal to यहाँ पर वन, और इसके बाद मैं इसके अंदर लिखूंगा let a is equal to two, और यहाँ पर मान लो मैं लिखता हूँ let let a is equal to three, ठीक है, let control V, let a is equal to three. और मैं अगर यहाँ पर z के अंदर, या फिर मैं एक काम करता हूँ, मैं अगर यहाँ पर मैं इसको फॉर्मेट करता हूँ, सेव करूँगा, फॉर्मेट हो जाएगा ये। मैं, मेरा y यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है, यहाँ ख़त्म हो रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर y को कॉल करता हूँ, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर y को कॉल करता हूँ, बट उससे भी पहले मैं एक काम करूँगा, इन सारी लाइंस के बाद कंसोल डॉट लॉग ए यहाँ पर लगा दूंगा। अगर मैं यहाँ पर y को कॉल करता हूँ तो मुझे क्या प्रिंट होकर मिलेगा? मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर बाहर मैं x को कॉल करूँगा और इन दोनों को मैं ज़रा कमेंट आउट कर देता हूँ। इनफैक्ट मैं इसको कट करके यहाँ ले जाता हूँ क्योंकि हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल था, और इस पूरे को मैं कमेंट आउट करता हूँ अभी के लिए, ठीक है। हमने यहाँ पर x, y और z नाम के तीन फंक्शंस बनाए, इसके अंदर एक लोकल वेरिएबल था, ये सब के अंदर हम a को प्रिंट कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ तक सबको पता है। अब अगर मैं यहाँ पर y को कॉल कर रहा हूँ, ठीक है, y के बाहर मैं y को कॉल कर रहा हूँ और x को कॉल कर रहा हूँ, तो x पहले चलेगा, ठीक है, ये वेरिएबल बनेगा, a print होगा, a की वैल्यू वन प्रिंट होगी, फिर y call होगा, ये यहाँ पर जो है टू प्रिंट होगा, ठीक है, और z को तो हम कॉल ही नहीं कर रहे हैं। तो let's see कि ऐसा होता है कि नहीं होता है। तो वन पहले प्रिंट हुआ, फिर टू प्रिंट हुआ, बिल्कुल बिल्कुल सही हमने यहाँ पर किया। अगर मैं z को भी यहाँ पर जो है कर दूँ इस तरह से, तब आप लोग देखो कि यहाँ पर वन, टू और थ्री प्रिंट हो रहे हैं। अब यार ये तो पता है यार, आप लोग कहोगे यार ये किसको नहीं पता यार, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब देखो मैं यहाँ पर बनाने वाला हूँ function return func. Return fun func एक मतलब मैंने बनाया हुआ है रिटर्न फंक नाम का ये फंक्शन, इसको मैं डाल दूंगा रिटर्न फंक के अंदर, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, रिटर्न करूँगा एक्स, ठीक है, एक्स एक फंक्शन है, याद रखना आप लोग। और इसको मैं यहाँ पर क्लिक करके जो है फॉर्मेट कर लूँगा, मैं इसको ऐसे करता हूँ, इसको ऐसे करता हूँ, ठीक है। अब रिटर्न फंक मैं जो है उसे कॉल करूँगा, ठीक है, और मैं कहूँगा let a is equal to return func और ए को कॉल करूँगा। तो ए एक फंक्शन बनेगा। क्या इसके अंदर फंक्शन के अंदर के अंदर के वेरिएबल्स भी रहने वाले हैं? क्या क्लोजर पूरा एक फंक्शन के अंदर क्लोजर के अंदर क्लोजर के अंदर क्लोजर करके रिटर्न हो सकता है? द आंसर इज येस हो सकता है। एंड आपको वन टू थ्री बिल्कुल वैसे ही मिलेगा जैसे आपको यहाँ पर मिल रहा था। अब अगर मान लो मैं यहाँ पर let a is equal to two और let a is equal to three जब मैंने किया, इसको कमेंट आउट करता हूँ and just before calling y मैं a is equal to triple nine कर देता हूँ। मान लो फॉर सम रीजन मैं इसको ट्रिपल नाइन कर रहा हूँ, और इसके बाद मैं अगर आप लोग को दिखाऊं तो आप लोग देखो कि one triple nine triple nine print हो रहा है। इसका रीज़न क्या है, ऐसा क्यों हुआ प्रिंट, ये मैं आप लोग को एक्सप्लेन करता हूँ। हम जब एक्स को रिटर्न कर रहे हैं तो एक्स तो रिटर्न हो ही रहा है, उसी के साथ साथ उसका लेक्सिकल एनवायरनमेंट भी रिटर्न हो रहा है। A is equal to one था, ठीक है, फिर हमने कॉन्सोल डॉट लॉग ए किया तो वन प्रिंट हुआ। फिर जब हम वाई कॉल कर रहे हैं उससे पहले ही हमने ए को अपडेट कर दिया, तो वाई के अंदर जो ए मुझे मिलेगा वो ट्रिपल नाइन मिलेगा, क्योंकि वाई के पास अपना ए नहीं है, वो अपने पेरेंट का ए यूज़ कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह से लेक्सिकल स्कोपिंग काम करती है कि यार अगर वाई के अंदर एक वेरिएबल नहीं है, जैसे कि ए नहीं है, तो वो देखेगा क्या मेरे पेरेंट एनवायरनमेंट में है, ठीक है, उसके लेक्सिकल पेरेंट में है कि नहीं, ये देखेगा। और यहाँ भी नहीं होता तो वो फिर एट द एंड जो है ग्लोबल वेरिएबल्स में देखेगा। तो इस तरह से जो है क्लोजर्स काम करते हैं। तो ये पूरा का पूरा एक क्लोजर होगा, फंक्शन के अंदर के फंक्शन के अंदर के फंक्शन जो है वो भी क्लोजर बनाते हैं। तो नेस्टेड कोड आपका जो है एक क्लोजर फॉर्म कर सकता है। तो क्लोजर को एक्सेस होता है अपने आउटर फंक्शन के स्कोप का भी, ठीक है। सो अगर आपसे कोई भी पूछे आज की तारीख में, ये सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला इंटरव्यू क्वेश्चन है, बाय द वे आपको बता दूँ कि क्लोजर क्या होता है, तो आप उससे सेफली कह सकते हो कि क्लोजर एक फंक्शन होता है along with its lexical environment, यानी कि एक फंक्शन के साथ उसका लेक्सिकल एनवायरनमेंट बाइंड होकर आपको मिलता है, उसे हम क्लोजर कहते हैं। और आप बहुत ही सिंपल वाला एग्जाम्पल जो कि यहाँ पर है, ये देकर क्लोजर समझा सकते हो अगर आपको पूछा जाए फर्दर एलैबोरेट करने के लिए, ठीक है। सो 90% ऑफ द केसेस में आपको इंटरव्यूअर अगर बेसिक्स पूछ रहा है आपसे क्लोजर के, तो ये एग्जांपल पर रुक जाएगा। मैक्स टू मैक्स आपको वो वेरिएबल अपडेट करके देगा और पूछेगा कि यार वेरिएबल आपने अपडेट कर दिया अगर, तो क्या प्रिंट होगा, अपडेटेड वेरिएबल या फिर मोजिला प्रिंट होगा, जैसे कि हमने देखा था। बट नेस्टेड फंक्शंस भी जो है क्लोजर बनाते ही मैं आप लोग को बताना चाहता था, इसलिए मैंने एक एडवांस लेवल पे एग्जांपल आपको दिया। आई होप कि आप लोग को मज़ा आया क्लोजर्स के इस वीडियो में। JavaScript की Playlist अगर आपने एक्सेस नहीं करी है तो कर लें, क्योंकि सिर्फ 10 वीडियो के बाद हमारी सेंचुरी लगने वाली है। एंड आई होप कि ये कोर्स आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा। अगर आपने अभी तक पहले वीडियो में जाकर अपना रिव्यू नहीं दिया तो यार मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप पहले वीडियो में जाएँ और अपना रिव्यू दें। वहाँ पर आप कुछ इस तरह का कमेंट लिखना, आप वहाँ पर लिखना, मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ आपको एग्जैक्टली क्या लिखना है रिव्यू में, मैं ये कह रहा हूँ कि आप लोग अपना रिव्यू देना कि भाई क्या इस कोर्स से आपको सीखने को मिल सकता है JavaScript. आप अपना रिव्यू देना, लिखना कि दिस कोर्स इज़, जैसा भी आपको लगता है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि पॉजिटिव रिव्यू चाहिए मेरे को, आप रिव्यू देना, क्योंकि मुझे जानना है कि आप लोगों को कैसा लगा ये कोर्स, और फ्यूचर में अगर कोई स्कोप रहता है इंप्रूवमेंट का तो I am ready to that. तो मैं लोगों के ओपिनियन जो है वो सुनना चाहता हूँ। And at the same time कोई भी इंसान अगर इस कोर्स को स्टार्ट कर रहा है तो वो देखेगा और वो रिव्यूज़ देखेगा, उसके बाद ही वो अपना टाइम देगा। यार ये 100 वीडियोज़ कोई मजाक नहीं है एक स्टूडेंट के लिए जिसके बाद बहुत लिमिटेड टाइम होता है। तो डेफिनेटली यार उसको एक रिव्यू की ज़रूरत है देखने के लिए कि यार आ, कैसा है ये कोर्स, क्या वो कर पाएगा, क्या हो सकता है कि आ, एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि मैंने बहुत ज़्यादा इंग्लिश यूज़ करी है कोर्स में, ऐसा अगर किसी को लगता है तो वो लिखेगा रिव्यू में, और किसी की इंग्लिश अगर वीक है तो ऑब्वियसली वो प्रोसीड नहीं करेगा कोर्स के साथ। तो उस तरह की चीज़ अगर आप करते हो इस तरह की चीज़ तो काफ़ी फ़ायदा होता है स्टूडेंट्स का ही। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.